हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Hamza Wasim PSX analysis से। देखिए आज के मार्केट की बात करें तो आज की मार्केट तकरीबन 45,077 पे बंद हुई, तकरीबन पाँच पॉइंट के साथ नेगेटिव। मार्केट ने आज इंट्राडे हाई लगाया 45,312 का, आपको टारगेट दिया था 309 का। अच्छा हमारा टारगेट अल्लाह का शुक्र अचीव भी हुआ और मार्केट ने आज पहले लो लगाया 45,042 का। मार्केट में वॉल्यूम्स की बात की जाए, Kse 100 इंडेक्स में 89.3 मिलियन के वॉल्यूम लगे। कल की निस्बतन काफ़ी मतलब कल की निस्बतन थोड़े से लो है Kse 100 इंडेक्स में, लेकिन Kse ऑल शेयर इंडेक्स में आ, मार्केट में वॉल्यूम्स में अच्छा इजाफा हुआ, आप देख सकते हैं। कल जैसे कि लगे थे वन सिक्सटी सेवन मिलियन के, आज दो सौ छप्पन के, तकरीबन फिफ्टी परसेंट का गेन आया वॉल्यूम्स में। हम देख सकते हैं कि आज जिन सेक्टर्स ने आ, हम हम network, W T L, double G L, इन्होंने इनमें एक अच्छा वॉल्यूम काफ़ी टाइम बाद जनरेट हुआ, तो एक खुशआइंद बात है। इसके अलावा हम नेटवर्क हमने आपको लॉन्ग टर्म स्क्रिप्ट में भी बताया था साढ़े छः रुपये पे, उस हिसाब से भी देखें तो दस परसेंट का गेन आपको हम नेटवर्क ने भी दे दिया। तो बहरहाल ये भी अच्छे स्टॉक्स है। अब अब बात करते हैं हम थोड़ा सा आ, कल की हवाले से भी बात करते हैं और आज का भी थोड़ा सा सिनेरियो समझते हैं हुआ क्या आज मार्केट में। आज मार्केट ने आपने देखा मल्टीपल ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ दी, मार्केट हाई साइड पे भी गई, लो साइड पे भी गई, आपको एक्यूमुलेशन का भी मौका दिया। अब ये देखिए थोड़ा सा ग्राफ है, मार्केट आपकी पॉजिटिव परफॉर्म करती रही। अब आप ये देखिए मार्केट जब बंद हुआ, पहला सेशन बंद हुआ, उसके बाद एक न्यूज़ गर्दिश हुई बिल के हवाले से और बिल के पास हो चुका है, उसकी वजह से हमने देखा मार्केट खुली हाईली पॉजिटिव। जो दूसरा सेशन था वो पॉजिटिव खुला, गैप काफ़ी पॉजिटिव खुला और थोड़ा ही पॉजिटिव जाने के बाद हमने करेक्शन देखी ढाई सौ पॉइंट की तकरीबन हाई साइड से। अच्छा, अब फिर हमने ये भी देखा कि वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हुए मार्केट के अंदर। अब ओवरऑल आपकी स्ट्रेटेजी क्या रहनी चाहिए उसके ऊपर भी थोड़ा बात करते हैं। देखिए मार्केट आपकी दरअसल में हो चुकी थी ओवरबॉट और बहुत कम वॉल्यूम के साथ ऊपर गई थी। अब जब कभी मार्केट आपकी कम वॉल्यूम के साथ ऊपर जाए तो कोशिश कीजिए आप लोग के उधर आप लोग ट्रेड बहुत ही कम वॉल्यूम के साथ लीजिए अगर लेते भी है तो, क्योंकि बहुत काफ़ी मुमकिन होता है कि मार्केट आपकी यहाँ से रिवर्सल खा जाएगी। ओवरऑल अगर हम मार्केट को देखें तो आज स्लाइटली नेगेटिव बंद हुई है और अपने एक सपोर्ट के पास है पैंतालीस हज़ार पचास, इसके ऊपर अगर ये एक प्रिसाइज लेवल समझ लीजिए, इसके अगर नीचे क्लोजिंग, आज भी देखा हमने मार्केट गई लेकिन इसके ऊपर ही आखिर में क्लोज रही मार्केट, तो ये एक अच्छी बात है। इसका एक लेवल हम लोग को दिखता है कि मार्केट इसे अपनी एक इंपॉर्टेंस ले रही है इस लेवल को, और पैंतालीस हज़ार को एक सिक्योर रखा मार्केट ने। ऊपर से जो मेरे साथ एटलीस्ट एक दो हफ्तों से है वो समझते हैं पैंतालीस हज़ार सौ की इंपॉर्टेंस क्या है, बार बार मार्केट इधर से रेजिस्टेंस खा रही है, तो ये एक लेवल है पैंतालीस हज़ार सौ का। इधर से मार्केट बार बार रेजिस्टेंस खा रही, ऊपर जा रही, फिर इधर से रेजिस्टेंस आ रही है। अब ओवरऑल थोड़ा सा लॉन्ग व्यू देख रहे थे मार्केट का पंद्रह मिनट में थोड़ा सा और आ, मेरी जिसमें वर्किंग की गई उसे देखते हैं। तो ये है मेरा ये है Kse 100 index का चार्ट और इस पर मैंने थोड़ी सी वर्किंग की हुई है। देखिए मार्केट आपकी बार बार एक लेवल से रेजिस्टेंस खा रही है। एक बात याद रखें, जब कभी मार्केट एक लेवल से बार बार रेजिस्टेंस खाए और उस लेवल को बार बार चेस करे तो उसमें क्या ये लेवल की वीकनेस हो जाती है। अब देखिए पहले यहाँ से सपोर्ट ले रही थी मार्केट, इसके बाद मार्केट ने यहाँ से बेयर्स एक्टिव हुए और मार्केट को बहुत नीचे ले गए पैंतालीस हज़ार तीन सौ से भी नीचे। उसके बाद बुल्स मार्केट को ले आए सॉरी चवालीस हज़ार तीन सौ तक। फिर बुल्स आपकी लेकर आए मार्केट को चवालीस हज़ार दो सौ से लेकर ढाई सौ के दरमियान। फिर उधर से बियर्स एक्टिव हुए, फिर मार्केट ने बुल्स ने अपनी फिर बॉटम बनाया चवालीस हज़ार सात सौ के पास। फिर यहाँ से अगेन बुल्स आपके यहाँ पे एक्टिव हुए और मार्केट को वंस अगेन चवालीस हज़ार दो सौ पे लेकर गए। इधर से वापसी बियर्स अब एक्टिव हो गए। अब देखिए जब कभी ऐसा सिचुएशन हो मार्केट के अंदर तो ये कि अब ये पैटर्न आप देख रहे हैं कि ये एक असेंडेंट ट्रायंगल बन रहा है। यहाँ मार्केट बहुत जल्दी जल्दी सपोर्ट ले रही है, बुल्स अपने आप को ज़्यादा नीचे अब नहीं जाने दे रहे बियर्स को। तो ये एक पॉजिटिव पैटर्न है मार्केट के लिए अभी। लेकिन ये इसमें हम लोग को ट्रेड कैसे करना है उसके ऊपर भी थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए अभी भी आप लोग बाइंग कर सकते हैं, नो इशू, जब तक मार्केट आपकी इस लेवल तकरीबन पैंतालीस हज़ार सॉरी चवालीस हज़ार नौ सौ साठ, ये इंपॉर्टेंट लेवल है, इसके ऊपर जब तक सस्टेन रहती है मेरा मानना है आप लोग ट्रेड के अंदर रह सकते हैं। इंट्रा डे वाले देखिए स्विंग ट्रेडिंग वालों के लिए जो लेवल्स बनते हैं वो 700 का लेवल बनता है। स्विंग ट्रेडिंग वाले जब तक रहे जब तक मार्केट चवालीस हज़ार सात सौ का लेवल ब्रेक ना कर जाए, जो कि काफ़ी मुश्किल है। इंशाल्लाह उम्मीद है यहाँ से मार्केट एक लंबी तेज़ी दिखाएगी आपको। बहरहाल यहाँ पे अभी बात कर लेते हैं कुछ मार्केट की। तो ये क्या है, देख रहे हैं आप चवालीस हज़ार नौ सौ साठ, जब तक मार्केट इसके ऊपर रहेगी मार्केट सेफ है और अपने आप लोग ट्रेड्स को रख सकते हैं। अब अब ये कि मार्केट रेजिस्टेंस क्या है, वंस अगेन पैंतालीस हज़ार डेढ़ सौ की पहली रेजिस्टेंस आएगी और दूसरी रेजिस्टेंस दो सौ से ढाई सौ की है। इसके ऊपर अगर सस्टेन कर जाए तो फिर मार्केट के लिए बहुत बेहतर है और फिर यहाँ से वंस अगेन मार्केट एक होपफुली एक अच्छा रिबाउंड शो करेगी। मंडे थर्टी फर्स्ट है तारीख, आप देख सकते हैं। तो ये कि लास्ट डे ऑफ मंथ भी है, तो मंथली वाइज भी अगर आप मार्केट को देखें, मंथली वाइज भी ऐसा हमें मार्केट ने बिग गेन नहीं दिया, वन परसेंट का गेन दिया तकरीबन वन पॉइंट ज़ीरो एट परसेंट। तो ये कि एक बहुत बड़ा रिटर्न भी नहीं है, लेकिन सही है, at least market slowly steadily भी चलती जाए। बारह महीने में बारह परसेंट रिटर्न, वो भी कंपाउंड होंगे ना, जैसे एक, एक परसेंट यहाँ से अगर आपका पैंतालीस हज़ार है तो अगले महीने जो आपका एक परसेंट होगा वो साढ़े चार सौ पॉइंट होगा, और उसके जो अगले महीने का एक परसेंट होगा तकरीबन पाँच सौ पॉइंट होगा। पाँच सौ तो नहीं, लेकिन ये कि थोड़ा थोड़ा इजाफा होता रहेगा पॉइंट्स में। लेकिन ये कि मकसद ये कहने का कि आपकी मार्केट हल्की हल्की भी बढ़ती रहे तो अच्छा है, मार्केट अच्छी स्लोली रिटर्न्स भी दे तो वो भी बेहतर ही है। उम्मीद है कि मार्केट आपके अच्छे रिटर्न्स देगी। तो ये कि मंथली वाइज भी उम्मीद है कि मार्केट कोशिश करेगी और अच्छे रिटर्न्स देने का।
सही है, मार्केट की कोशिश होगी मार्केट और अच्छे रिटर्न्स दे दे, तो मंडे को होपफुली मार्केट ऊपर ही ट्रेड करेगी। और पैंतालीस हज़ार का जब तक ये बॉटम सिक्योर रहेगा ना, चवालीस हज़ार नौ सौ साठ से पैंतालीस हज़ार, मैं मार्केट में एज सच मंदी नहीं देखता। सही है, जब तक ये लेवल सिक्योर है। हाँ, ये लेवल ब्रेक हो जाएगा तो फिर मैं समझता हूँ इंट्राडे वाले की कोशिश होनी चाहिए वहाँ से एग्जिट कर जाए। आप लोग ट्रेड के अंदर रह सकते हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं मार्केट हायर हाइज बना रही है। ये हाई लगाया, फिर एक लो लगाया, इस लो को नहीं ब्रेक किया, मार्केट ने हाई लगाया, इस लो को ब्रेक नहीं किया। अब मार्केट ने नेक्स्ट हाई लगाया और इस लो को ब्रेक नहीं किया है अभी तक फिलहाल। और जब तक मार्केट इस लो को ब्रेक नहीं करेगी, आप लोग मार्केट के अंदर रहिए और अवेल कीजिए हर अपॉर्चुनिटीज़ को। सही है। और जैसे ही मार्केट इस हाई को ब्रेक करेगी, चवालीस हज़ार सॉरी पैंतालीस हज़ार ढाई सौ का, टू फिफ्टी का लेवल, जैसे ही इस लेवल को आप देखेंगे मार्केट ब्रेक और सस्टेन करेगी, मार्केट के अंदर एक नया मोमेंटम आएगा। तीन सौ का दस का लेवल आपका वंस अगेन रेजिस्टेंस रहेगा आज का हाई, और नेक्स्ट रेजिस्टेंस चवा पैंतालीस हज़ार चार सौ पचास से चार सौ साठ का ये लेवल है, ये आपके लिए एक रेजिस्टेंस रहेगा। अगर मैं थोड़ा सा दिखाऊं, चवालीस पैंतालीस हज़ार चार सौ के पास पहले तकरीबन पैंतालीस हज़ार चार सौ साठ के पास, चार तकरीबन पैंतालीस हज़ार चार सौ पचास के पास समझ लीजिए, ये एक लेवल निकल के आएगा नया रेजिस्टेंस लेवल मार्केट के लिए। सही है। तो इधर फिर ये आप लोग के लिए नेक्स्ट प्रॉफिट टेकिंग का भी लेवल बनेगा। सही है। मैं आ, तो आप लोग कोशिश कर सकते हैं मार्केट के अंदर अच्छे अच्छे स्टॉक्स को देखें, और इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि आपको कुछ स्टॉक्स भी दे दूंगा वीकेंड पे आ, जो आप ट्रेड कर पाएंगे। एक तो कि पूरा ही पूरा फरवरी जिनमें आप ट्रेड कर पाएंगे, और कुछ ये स्टॉक्स भी बताऊंगा जो आप एटलीस्ट तीन महीने तक होल्ड करें तो बेहतरीन मुनाफे इंशाल्लाह कमा पाएंगे। तो उन सेक्टर्स के ऊपर भी हम थोड़ा सा बात करेंगे। दो तारीख को इंशाल्लाह आईएमएफ के साथ मीटिंग है, इंशाल्लाह हम आईएमएफ के प्रोग्राम में जाएंगे तो मज़ीद उम्मीद है कि वॉल्यूम्स वंस अगेन मार्केट में अच्छे आने शुरू हो जाएंगे। अभी भी ये वॉल्यूम्स बहुत अच्छे नहीं है मार्केट के हवाले से, और ओवरऑल भी मार्केट डेली के टाइम फ्रेम में बहुत डल परफॉर्म कर रही है। मार्केट आपको बहुत ही एक रेंज के अंदर परफॉर्म कर रही है। आप देख सकते हैं इस रेंज के अंदर ही मार्केट काफ़ी हद से परफॉर्म कर रही है। और ये कि जैसे ही मार्केट में एक रेंज का ब्रेकआउट अच्छी तरीके से आए तो फिर हम अच्छा देख सकेंगे। काफ़ी आज भी थोड़ी सी सेलिंग प्रेशर हमने देखा हाई साइड से मिला। पैंतालीस हज़ार का चवालीस हज़ार नौ सौ साठ का स्टॉपर रखे, वो ब्रेक होता है तो मार्केट मज़ीद अगर डिप पे जाए तो हम उधर जैसे चवालीस हज़ार सात सौ साठ का अच्छा लेवल है, आठ सौ दस का अच्छा लेवल है, चवालीस हज़ार आठ सौ दस या एट टेन, इधर पे नया एक्यूमुलेशन बन सकते हैं जहाँ पे मार्केट पे अपना टाइम स्पेंड करें, हम वहाँ पे एक्यूमुलेशन करने के लिए घुस जाएंगे मार्केट के अंदर। वीकली क्लोजिंग थी, वीकली क्लोजिंग को भी एक बार देख लेते हैं तो वीकली क्लोजिंग भी बहुत अच्छी नहीं रही, 59 पॉइंट के साथ प्लस है, अच्छी बात है। और वीकली लिहाज से भी मार्केट का जो लो है, मार्केट अपने लो के हिसाब से अगर देखें तो जो लो लगाए इस वीक मार्केट चवालीस हज़ार सात सौ बारह, तो बिल्कुल बीच में आकर समझ लीजिए क्लोजिंग थी है मार्केट में आपकी, बीच से थोड़ा सा ऊपर। तो ये है कि बिल्कुल बहुत अच्छा ये वीक में बहुत एज सच मार्केट ने रिटर्न नहीं दिया हमें।
वॉल्यूम्स बहुत लो रहे और लो वॉल्यूम्स है, कोशिश कीजिए आप भी लो ही वॉल्यूम से ट्रेड कीजिए, वरना आप लोग भी फंस सकते हैं। मेरे व्यूअर का कमेंट एफएफएल के लेवल्स के बारे में था, तो देखिए मैं एफएफएल के अगर लेवल्स दे दूं आप लोगों को तो ये कि एफएफएल आपका जो करंट लेवल लो जो मार इसका जो लेटेस्ट लो है एट पॉइंट एट वन, इससे अपना स्टॉप लॉस आप लोग रख सकते हैं। और बिग स्टॉप लॉस आप लोग का अभी भी यही रहेगा एट पॉइंट थ्री थ्री, जब तक मार्केट इसे ब्रेक नहीं देगी। आप लोग इसमें लॉन्ग भी जा सकते हैं, एफएफएल के अंदर लंबे टारगेट सेट करने के लिए भी जा सकते हैं। ये इसकी रेजिस्टेंस है नौ रुपये बारह पैसे। आप चाहे तो इसके ऊपर अगर मार्केट क्लोजिंग दे दे वंस अगेन इसके अंदर एंट्री ले सकते हैं। लेकिन फिलहाल ये एक चीज़ इसमें नेगेटिव समझ में आई कि देखिए यहाँ पे इसने लो मारा, फिर हाई मारा, और वंस अगेन जो लो मारा है वो प्रीवियस लो से काफ़ी नीचे मारा है, और ये इस लेवल को इस लेवल को मेंटेन करने की पूरी कोशिश कर रहा है। तो ये कि स्लो मूविंग स्टॉक है, थोड़ा सा लॉन्ग मतलब कि कुछ स्विंग ट्रेडिंग के लिए इसे देखा जा सकता है। इसके अलावा अगर मैं Avn के बारे में बात करूँ, Avn भी बिल्कुल अपने रेजिस्टेंस के ऊपर है। कोई बंदा लॉन्ग जाना चाहता है तो भी मतलब कि सही है, थोड़ा सा है अभी इसके अंदर थोड़ी गुंजाइश अभी भी मौजूद है अपवर्ड जाने की, आ, लेकिन कोशिश कीजिए हाई साइड पे मैक्सिमम बेचिए और लो साइड पे वंस अगेन डिप पे बाय कीजिए। मैं ये देखता हूँ हाँ ये थोड़ा सा और ऊपर जा सकता है और उसके बाद जब डिप लेगा फिर हम इसके अंदर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अभी भी इस पर की जा सकती है बाइंग। स्टॉप लॉस आप लोग का एक सौ चार पाँच रुपये हो सकता है। एक सौ पाँच रुपये के अगर एक सौ चार के नीचे अगर क्लोजिंग दे तो इसके लिए एक मज़ीद खतरे की बात बन सकती है। नहीं तो ये भी अभी अच्छा है, बेहतर है Avn। इधर से आप लोग बिल्कुल इसे भी देख सकते हैं, अच्छी सपोर्ट भी ले रहा है और अच्छे इंपॉर्टेंट लेवल्स को ये ब्रेक ब्रेकआउट भी करते हुए नज़र आ रहा है। ANL की बात करें, ANL ने बेहतरीन जगह से वंस अगेन सपोर्ट लेते हुए नज़र आई नज़र आया है। बारह रुपये के पास आ, अच्छा लेवल है, अपने रेजिस्टेंस लेवल के पास है। अगर इसे भी ब्रेकआउट कर देता है और इस लेवल को मेंटेन रखता है तो वंस अगेन हम देखेंगे तो वंस अगेन एक अच्छी मूव बनाते हुए नज़र आ सकता है। इसका जो करंट स्टॉप लॉस बनता है बारह रुपये पचास पैसे से बारह रुपये बारह रुपये बिग स्टॉप लॉस है। इधर हिट कर जाए, इसके नीचे जाए तो अपना डाउन ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है ए एन एल। और इसका resistance level, current resistance level के पास ये तेरह रुपये चौबीस पैसे इसका रेजिस्टेंस लेवल बनेगा। उसके अलावा और जो बिग रेजिस्टेंस चौदह रुपये सतहत्तर पैसे, ये ब्रेकआउट करेगा, मजीद तेज़ी की तरफ कंटिन्यू करेगा। उसके अलावा बाइंग कॉल्स इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी वीकेंड पे शेयर कर दूंगा आप लोग के साथ। तो इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। मैं हूँ Hamza Wasim PSX analysis से।